ओम नमः सिद्धेभ्य। नमो जिणाणम, सभी कारण शुद्ध परमात्माओं को मेरा सादर शुद्धात्म वंदन। चलिए आज की कक्षा का हम प्रारंभ करते हैं सोनगढ़ संदेश के माध्यम से। तो देखते हैं कि आज हमारे लिए कौन सा संदेश प्रसारित हुआ है। श्रावण शुक्ला बारस के दिन का आज यह सुंदर संदेश पूज्य गुरुदेव श्री के वचनामृत के 259 बोल के आधार से लिया गया है। तो चलिए हम संदेश का पाठ करते हैं। हे जीव, तू अपने आत्मा को चैतन्य स्वरूप जानकर उसकी सेवा कर, उससे तेरा कल्याण होगा। श्री गुरु तुझे निज गृह में प्रवेश कराते हैं। आहा, स्वघर में आने की उमंग किसे नहीं होगी? यह प्रश्न किया है कि श्री घर में आने की उमंग किसे नहीं होगी। तो देखिए इस संदेश को हम पहले यहाँ से देखते हैं कि जैसे अपना कोई नया घर बना हो तो उसमें जाने का हमें कितना उत्साह होता है। तो उसी प्रकार यहाँ पूछ रहे हैं कि अपने निज घर में आने की उमंग किसे नहीं होगी। तो प्रत्येक प्राणी जो सुख चाहता है और दुख से डरता है उसे निज घर में आने की उमंग होगी। तो निज घर में आने के लिए करना क्या पड़ेगा? तो संबोधित करते हुए कहते हैं आचार्य देव कि हे जीव, हे जीव मतलब किसको बोल रहे हैं? हमें बोल रहे हैं। ऐसा नहीं कि जो प्राणी मात्र जीव है जिसमें जानने देखने की शक्ति है सिर्फ उसकी बात चल रही है। यहाँ सिर्फ मेरी बात चल रही है, मुझे संबोधन किया, संबोधन किया जा रहा है कि हे जीव, तू अपने आत्मा को चैतन्य रूप जानकर उसकी सेवा कर। अभी हम क्या कर रहे हैं? अभी हम संसार में जो इस शरीर के आश्रय से जितने हमें संयोगी रिश्ते मिले हैं ना, हम उसकी सेवा में लगे हैं। कहीं मान प्रतिष्ठा के लिए, तो कहीं अपने प्रेम का चोला पहनकर कि अरे हमें तो इनसे बहुत राग है, मतलब राग द्वेष मोह के वशीभूत। कुछ अनादिकाल से जो मोह के संस्कार हमारे अंदर है, सत्तर कोड़ा कोड़ी मोहनी कर्म की स्थिति है, तो जो उसके हमें संस्कार चले आ रहे हैं कुछ उस वजह से, यानी कोई भी आप बहाना बना लो, लेकिन कार्य तो हम क्या कर रहे हैं, पर के लिए, ठीक है ना। तो हम सिर्फ पर को खुश करने के लिए उसकी सेवा में अपना ये जो अमूल्य मनुष्य भाव है ना, उसे खो रहे हैं। तो यहाँ पे हमें आचार्य देव क्या कह रहे हैं कि तू अपने आत्मा को चैतन्य स्वरूप जानकर उसकी सेवा कर, क्योंकि मैं कौन हूँ? जीव। और जीव यानी क्या? आत्मा। और आत्मा का स्वभाव क्या है? चैतन्य स्वरूप रहना, जानना देखना, ज्ञाता दृष्टा रहना, है ना, और अनंत शक्तियों से भरा हुआ ऐसा ये चैतन्य स्वरूप मैं आत्मा मैं ही हूँ। तो क्या कहा कि तू सिर्फ अपने आत्मा की पहचान कर कि तू चैतन्य स्वरूप है, सिर्फ जानने देखने वाला है, तो उससे तेरा कल्याण होगा। ये संसार के रिश्तों की कितनी भी सेवा कर लो, कितने भी फर्ज पूरे कर लो, ये कभी भी तुम्हें सुख नहीं देने वाले, इससे तुम्हारा किंचित मात्र भी कल्याण नहीं होगा। यहाँ क्या कहा, नास्ति से सर्वथा निषेध की बात आ रही है देखो दोनों बात कथन, आगम में दो तरह से कथन आते हैं, कथनचित सर्वथा और तो एक तो कथनचित है जिसमें कुछ थोड़ा बहुत सत्य है और थोड़ा बहुत नहीं है, है ना। लेकिन सर्वथा में क्या है, जिसमें सर्वथा निषेध है, यानी वो बिल्कुल कार्यकारी नहीं है। हम लौकिक में देखें तो जैनों के लिए क्या लक्षण कहा है कि भाई रात्रि भोजन का त्याग, त्याग करना, बिना छना जल नहीं पीना और नित्य देव दर्शन करना, है ना, ये उसके कार्य कहा। तो निषिद्ध किसको कहा कि रात्रि भोजन, कंदमूल खाना, अभक्ष का भक्षण करना, ये क्या कहा, सर्वथा निषिद्ध कहा है, ठीक है ना। तो ऐसा ही यहाँ पर क्या कहा, निश्चय से हम देख व्यवहार में तो चलो ये कहा हमने, लेकिन निश्चय से क्या कहेंगे कि निश्चय से पर के प्रति मोह राग द्वेष करने का भाव सर्वथा है है। क्यों? क्योंकि यह आश्रव है और आश्रव है वो फिर से बंधेंगे, तो चाहे शुभ आश्रव हो चाहे पाप आश्रव हो, दोनों ही दुख का कारण है। और जिसे सुखी होना है उसे क्या करना है, दुख के कारणों का अभाव करना है। तो जब दुख के कारणों का अभाव करेंगे तो क्या होगा, सहज ही सुख प्राप्त होगा। तो हमें भी क्या चाहिए, सुख प्राप्त करना है ना, अपने स्वघर में प्रवेश करना है, क्योंकि मेरे घर में क्या है, सुख है। देखिए लौकिक में हम कहीं घूमने जाते हैं तो क्या बोलते हैं कि अरे अब हम घर में बहुत बोर हो गए, चलो हम बाहर घूमने जाएंगे, ठीक है, वहाँ पाँच सात दिन आठ दिन होकर आ गए, चाहे कहीं सही शिविर में जाए, कहीं पर भी जाएं आप घर से बाहर, तो आप क्या बोलते हो कि अरे हुआ है, थोड़े दिन तो आपको अच्छा लगता है, फिर आप क्या करते हो, घर आके क्या बोलते हो, हाँ अब आराम मिला। महिलाएं क्या करती, कहीं पार्टी में जाना हो, कहीं जाना हो तो बहुत तैयार होके जाती है कि अरे हमें अच्छा लगेगा, और जब वापस आती है तब वापस आती तब तुरंत सब रिलैक्स होके अपने जो घर के परिधान में आकर क्या कहती है, अब रिलैक्स हो रहा है। तो यानी आपको वहाँ पर सुख नहीं था, तो सुख आपको सादगी में अपने ही घर में था। मतलब आ, बात कहने का आशय क्या है कि सुख हमें अपने घर में ही लगता है। तो जिसे हमने अपना घर माना है, ये चार दीवार का जो छोटा हो चाहे बड़ा बंगलो हो, चाहे जिसको भी हमने अपना घर मान के रखा है, वहाँ हमें सुख है। तो क्या वहाँ पर सुख है? नहीं, ये तो हमें ऐसा सुखाभास सुखाभास होता है, भासित होता है, वहाँ पर सुख नहीं है। सुख तो एकमात्र मेरे निज ग्रह में है, मेरे अंतर में है, मेरी आत्मा में सुख है। सुख का सागर लबालब भरा है, छोटा मोटा भी नहीं। क्या कहा? सुख का सागर लबालब भरा है, कहाँ? मेरे निज ग्रह में। तो वहीं पर मेरा कल्याण होगा, वहीं पे मुझे शाश्वत सुख की प्राप्ति होती है। ऐसा श्री गुरु तुझे अपने निज ग्रह में प्रवेश कराने का मार्ग प्रशस्त करते हैं, प्रेरणा देते हैं। तो ऐसे ही हमारे समस्त वीतरागी संत हमें अपने निज घर में प्रवेश करने का उपदेश देते हैं, जो हमारे लिए कल्याणकारी और हितोपदेश है। तो चलिए, यह आज का हमारा बहुत ही अच्छा संदेश है जो हमें दिन भर याद रखना है, प्रति पल याद रखना है। तो चलिए अभी हम देखते हैं कि आज की हमारी रत्न कणिका जो समय सार जी कलश 46 के आधार से है, उसमें क्या मुख्य बात आई है। क्योंकि देखिए, आचार्यों के द्वारा लिखा हुआ एक एक शब्द हमारे लिए कल्याणकारी है। और दूसरे कहीं जगह कोई भी आपको कल्याणकारी नहीं मिलेगा, कोई भी जिसे हम बोलते हैं ना साहित्य, वो सिर्फ एकमात्र वीतरागी संतों के द्वारा जो लिखा गया साहित्य वही हमारे हितकारी है, क्योंकि वही सच्चे शास्त्र कहलाते हैं, जो वादी और प्रतिवादियों के द्वारा उल्लंघन नहीं किया जा सकता, ऐसा जो वीतरागी शास्त्र है वही सच्चे शास्त्र कहलाते हैं। तो चलिए, एक मुमुक्षु ने प्रश्न किया है यहाँ पर, अनुभव को तो बहुत बार चारित्र से कहने में आता है। यहाँ पे क्या पूछा है उन्होंने कि अनुभव को तो बहुत बार चारित्र कहने में आता है, तो इसका क्या आश्रय है, ऐसा वो पूछना चाहते हैं। तो उसका समाधान करते हुए पूज्य गुरुदेव श्री कहते हैं कि वह चारित्र, अनुभव रत्न चिंतामणि, यह सब ती, तीनों के साथ है। श्रीमद में तीन तीन आते हैं, अनुभव, लक्ष्य और प्रतीति। लक्ष्य लक्ष्य यानी ज्ञान में जाता है, प्रतीति यानी श्रद्धा में जाती है, अनुभव यानी स्थिरता में जाता है। किंतु यह अनुभव के काल में प्रतीति, ज्ञान और रमणता तीनों एक साथ होते हैं। स्वरूपाचरण की स्थिरता में भी साथ में होती है, ऐसा कहते हैं। राग के अंदर भिन्न पड़ते चैतन्य स्वरूप का अनुभव होते, उस अनुभव के काल में उसका जो ज्ञान हुआ, उसकी प्रतीति हुई और उसमें रमणता का अंश भी हुआ, वही क्या है? अनुभव। यहाँ पे हमने यह समझना है कि जैसे क्या कहा है श्लोक में, अनुभव रस चिंतामणि, अनुभव है रसकूप, अनुभव मार्ग मोक्ष का, अनुभव मोक्ष स्वरूप। तो यहाँ पर अनुभव की मुख्यता है। आपको ज्ञान है सच्चा, सच्ची श्रद्धा है, तो उसका अनुभव, ये तीनों की एकता से ही सम्यक रत्नत्रय की प्राप्ति होती है। यानी जो सम्यक चारित्र कहा उसको किससे कहा? स्थिरता का नाम, यानी अनुभूति, आत्मा की अनुभूति। और ये कैसे होती है? तो तीनों की एकता के साथ होती है। यहाँ पर इस प्रकार से यहाँ पर कहने का भाव है कि जो स्वरूपाचरण चारित्र कहा, तो इसका क्या अर्थ हुआ कि स्वरूप, स्वरूप, स्वरूप यानी अपने आत्म स्वरूप में प्लस आचरण, अपने आत्म स्वरूप में लीनता, स्थिरता, उसे क्या क्या कहा? स्वरूपाचरण चारित्र। तो भाई आत्मस्वरूप में स्थिरता कब आएगी? जब व्यक्ति को अपनी आत्मा का सच्चा ज्ञान होगा, यानी अपनी आत्मा की सच्ची श्रद्धा होगी। तो जब श्रद्धा होगी तभी उसी का ज्ञान होगा और तभी उसमें लीनता होगी, क्योंकि सच्चे ज्ञान के बिना तो उसमें लीनता हो नहीं सकती। तो इसलिए यहाँ पे कहा कि ये तीनों कैसी होती है? एक साथ होती है।
अब इन तीनों के ही जो कम ज़्यादा रूप जो पर, पर्याय होती है ना मतलब उसकी आ, कह सकते जो गुणस्थान बनते वो कैसे होते हैं? तो ये जो श्रद्धा ज्ञान चारित्र इसकी जो कम ज़्यादा क्वांटिटी उससे यहाँ पर जो गुणस्थान बनते हैं है ना? तो यहाँ पर हमें ऐसा ही समझना जैसे चतुर्थ गुणस्थान वर्ती जो जीव है जिसको अभी सम्यक दर्शन की प्राप्ति हुई है मिथ्यात्व का अभाव हुआ है और सम्यक्त की प्राप्ति हुई है तो उस उसे भी स्वरूपाचरण चारित्र है। और बारहवें तेरहवें चौदहवें गुणस्थान वर्ती जो जीव है उसको भी स्वरूपाचरण चारित्र है। तो क्या इन सब के समान चारित्र होगा? तो नहीं, ये जो उत्तरोत्तर गुणस्थान जैसे जैसे बढ़ता जाएगा वैसे वैसे उनका स्वरूपाचरण जो चारित्र है यानी स्थिरता है वो कैसी होती जाएगी? बढ़ती जाएगी। लेकिन रहेंगे ये तीनों साथ में। ऐसा नहीं है कि सम्यक दर्शन ज्ञान हो गया और अब चारित्र नहीं हुआ। कि जैसे चतुर्थ गुणस्थान वर्ती बोला हमने, अविरत सम्यक दृष्टि है ना, जिसके अभी कोई व्रत आदि नहीं है, तो उसको चारित्र कैसे हुआ? क्योंकि अभी तो उसने व्रत अंगीकार ही नहीं किए। तो व्रत अंगीकार नहीं किए तो उनको कैसी है? आंशिक है, बहुत आंशिक, मतलब अभी इससे शुरुआत हुई है। फिर धीरे धीरे जब पंचम गुणस्थान में आए, वहाँ उन्होंने जब व्रत अंगीकार करने के भाव आए और व्रतादि ग्रहण किए, तो वहाँ पर उनको कहा कि इनके चारित्र में थोड़ी सी शुद्धि हो गई। फिर उन्होंने महाव्रतादि ग्रहण किए, मतलब मुनिव्रत धारण किया, तो वो क्या हुई? चारित्र में शुद्धि और वृद्धि होती गई। तो यहाँ पर इस प्रकार से जो जितनी जितनी आत्मा में विशुद्धि बढ़ती जाएगी ना, चारे सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान, सम्यक चारित्र की विशुद्धि, तो वैसे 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 कहा कि गुणस्थान बढ़ते जाएंगे। तो यहाँ पर गुणस्थान ऐसे कोई दिखाई नहीं देते हैं या कोई आकर बताता नहीं है कि अरे अब तुमको इतनी विशुद्धि हो गई तब तुम्हारा गुणस्थान हो गया। जैसे लौकिक में होता है ना कि आपने फर्स्ट क्लास पास कर ली तो आपकी एग्ज़ाम हुई और उसमें आपके इतने मार्क्स आए, आप तो अब आप सेकेंड क्लास में चले जाओगे, तो ऐसे हमें पता चलता है। ऐसे गुणस्थानों में ऐसा पता नहीं चलता है, क्योंकि ये जीव के अपने आत्मिक अंतर के परिणाम है, जिसकी वजह से इस प्रकार से गुणस्थान हमें समझाने के लिए ऐसे बताए जाते हैं कि भाई ऐसे धीरे धीरे उत्तरोत्तर बढ़ती जाती है। तो यहाँ पर इतना समझना है इस संदेश के माध्यम से कि जो ये सम्यक दर्शन, ज्ञान और चारित्र, इस रूप जो स्थिरता है, ये तीनों कैसी होती है? एक साथ होती है, अलग-अलग नहीं होती है, है ना। तो जब एक साथ होती है तब इनकी वृद्धि भी कैसी होती है? धीरे धीरे आत्म प्रतीति के साथ। तो इसी को क्या कहा? आत्मानुभव।
तब देखिए आत्मानुभव कब होता है? जब राग से अंदर भिन्न पड़े चैतन्य स्वरूप का अनुभव हो। जब जैसे कि राग से भिन्न जब हम अपने आत्म स्वरूप को देखेंगे ना, तब हमें शुद्ध आत्मा का अनुभव होगा। और उस काल में जो ज्ञान हुआ, जो उसकी प्रतीति हुई और जो उसमें रमणता का अंश हुआ, उसे यहाँ पर अनुभव का नाम दिया गया है।
सारांश में इसे समझेंगे तो क्या इसका अर्थ निकला कि जो राग से रहित आत्मा का स्वरूप है।
उसका ही प्रतीति करना, उसका श्रद्धान करना और उसी में रमण करना, यानी उसमें लीन होना, वह है यहाँ पर अनुभव।
इस प्रकार ये आत्मानुभव की भावना से उत्प्रेरित करने वाला यह समयसार जी कलश
दिया गया था, जिसका हमने यहाँ पे एक सिर्फ शाब्दिक अर्थ समझा। इसका अर्थ और डिटेल में जाएंगे तो बहुत गहरा अर्थ है, लेकिन अभी हम यहाँ पर सिर्फ शॉर्ट में ही समझ रहे हैं, इसीलिए इतना अभी लेते हैं, लेकिन नेक्स्ट क्लास में हम इसको डिटेल में कभी समझेंगे। ठीक है, तो अभी आप इस तरीके से इसको समझें और इसका और स्वाध्याय करें। मूल ग्रंथ से आप इसको पूरा अर्थ सहित समझें तो और ज़्यादा लाभ होगा।
मैं आशा करती हूँ आपको आज के इस संदेश और रत्नकणिका का अर्थ समझ में आ गया होगा कि सम्यक दर्शन ज्ञान चारित्र का स्वरूप क्या है और इसे कैसे हमें प्राप्त करना चाहिए, किस तरीके से राग से दूर रहना चाहिए और हम ऐसे ही अपने स्वरूप को प्राप्त करें। इसी पवित्र भावना के साथ आप सभी को सादर जय जिनेंद्र।